हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. जो टॉपिक अब हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं उससे पहले मैं आपको यह बता देता हूं कि इस कंप्लीट टॉपिक का लिंक मैंने आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप चाहें तो वो वीडियो भी देख सकते हैं। अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि operating activities में हम कौन-कौन सी आइटम्स को लिखते हैं। ये टॉपिक समझने से पहले आपको एक एग्जांपल समझना होगा। मान लीजिए हमारी एक फैक्ट्री है, हम उस फैक्ट्री में एसी बोले तो एयर कंडीशनर मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। अब एयर कंडीशनर की मैन्युफैक्चरिंग करने से रिलेटेड जितनी भी एक्टिविटीज होती हैं, प्लस परचेज सेल की भी जो भी एक्टिविटीज होती हैं जो पार्टिकुलर एयर कंडीशनर को लेकर है, वो सारी एक्टिविटीज हमको कहां लिखनी है? यहां पर लिखनी है operating activities. पर एयर कंडीशनर को बनाने के लिए आप मशीन लेकर आते हो, कस्टमर्स को बिठाने के लिए फर्नीचर लेकर आते हो, कोई नया प्लांट लगाते हो, तो आप क्या कर रहे हो? लंबे समय के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हो। आपने मशीन लगाई, दोबारा सेल करने के लिए नहीं लगाई। आपने प्लांट लगाया, आप उसको अभी हटाने नहीं वाले, तो उसको हम लिखेंगे investing activities में। पर एयर कंडीशनर को परचेज करना है, सेल करना है, एयर कंडीशनर की मैन्युफैक्चरिंग करनी है, फैक्ट्री का रेंट पे करना है, ऑफिस का किराया पे करना है, इंप्लॉइज की सैलरी पे करनी है, वेजेस पे करनी है, एयर कंडीशनर की बिजनेस की वजह से आपको टैक्स पे करना है, वो सारी एक्टिविटीज जो आप कर रहे हो स्पेशली एयर कंडीशनर को लेकर, वो सारी एक्टिविटीज कहां पर आएंगी? Operating activities में। तो operating activities के टॉपिक को मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। पहला है कैश रिसिप्ट, सेकंड है कैश पेमेंट। कैश रिसिप्ट जब जब आपके पास होगा, मतलब जब जब आपके पास बिजनेस में पैसा आएगा तो आपको क्या करना है? प्लस करना होता है। और जब जब आप पैसे की पेमेंट करोगे तो आपको क्या करना होता है? माइनस करना होता है। तो ये फॉर्मेट हम कहां फॉलो करते हैं? Cash Flow Statement में फॉलो करते हैं, क्योंकि Cash Flow Statement में सबसे पहले हमको यही एक्टिविटीज के ऊपर काम करना होता है। तो आइए हम कैश रिसिप्ट के बारे में देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने गुड्स सेल की है। अब हमारे बिजनेस में हमारे पास गुड्स क्या है? Air conditioner. अगर मैं एयर कंडीशनर को सेल करता हूं तो मेरे पास क्या आएगा? पैसा आएगा। इसी तरह से मान लीजिए आपका कोई बिजनेस सर्विसेज देने का है, आप लोगों को सर्विसेज देते हो, तो सर्विसेज देने की वजह से भी आपके पास पैसा आ सकता है। तो इसी तरह से रॉयल्टीज की वजह से, इसी तरह से आपको कहीं से फीस कलेक्शन करनी पड़ गई, हो सकता है कि आपके डेटर्स ने आपको पैसा दिया हो, बिल रिसीवेबल के थ्रू पैसा आया हुआ हो, या आपका टैक्स रिफंड हुआ है। तो ये सारे वो आइटम्स हैं जो आपको कैश रिसिप्ट में काउंट करनी होती हैं, या इसको हम वो आइटम कह सकते हैं जो प्लस होने वाली आइटम्स हैं।
अब हम देखते हैं कि कैश पेमेंट में क्या-क्या आ सकता है। फॉर एग्जांपल मान लो मैंने एयर कंडीशनर को मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए रॉ मटेरियल खरीदा है, कच्चा माल खरीदा है, या आप एयर कंडीशनर डायरेक्ट खरीद लेते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, परचेज करना पड़ेगा। या हो सकता है कि आपको कहीं से सर्विसेज लेनी हो तो सर्विसेज लेने के बदले में भी आपको क्या करना होगा, पेमेंट करना होगा। वो पेमेंट अगर आपकी कैश में जाती है तो आपको वो माइनस करना है। इसी तरह से अगर आपने क्रेडिटर्स को पेमेंट की है या बिल्स पेबल की पेमेंट की है, वेजेस पे की है, सैलरीज पे की है, या आपने इनकम टैक्स पे किया है, तो ये सारी वो आइटम्स हैं जो आपकी स्पेशल एक पार्टिकुलर प्रोडक्ट को लेकर है। तो इस पार्टिकुलर प्रोडक्ट से रिलेटेड आइटम्स आपने operating activities में लिखनी है। वीडियो खत्म करने से पहले मैं आपको एक बात फिर से क्लियर कर रहा हूं, जब आप इस प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए मशीन लगाते हो, प्लांट लगाते हो, तो ये मशीन और प्लांट आपने सेल करने के पर्पस के लिए नहीं खरीदा। ये जो आपने प्लांट इंस्टॉल किया है, ये प्लांट आज और अभी या कल या तीन दिनों में या छह महीने में आप सेल नहीं करोगे। ये प्लांट के अंदर जो आपने पैसा इन्वेस्ट किया है ये आपको बहुत लंबे समय तक फायदा देने वाला है। तो जब जब आप फिक्स्ड एसेट्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हो तो वो आइटम्स हमको Investing Activities में लिखना होता है। तो ये बातें हमको बहुत ध्यान रखनी है। क्वेश्चन जब भी आपके सामने आए तो आप ध्यान से देखिए operating activities क्या है, Investing activities क्या है। तो मैंने आपको कंप्लीट वीडियो का लिंक दिया हुआ है, आप वो भी जरूर देखिएगा।